जय हिंद। दोस्तों, आज की वीडियो में हम ये जानेंगे कि अगर हमारे पास पाँच लाख रुपए है, देखिए यहाँ पे मैंने पाँच लाख रुपए जो लिखा है वो एग्जाम्पल के लिए लिखा है। हो सकता है आपके पास पाँच लाख रुपए से ज़्यादा हो, दस लाख रुपए हो, बीस लाख रुपए हो, पचास हो, इससे ज़्यादा हो, या फिर ये भी हो सकता है कि आपके पास पाँच लाख रुपए से कम हो। तो मैंने यहाँ पे लिखा है कि मेरे पास पाँच लाख रुपए है, कैसे, कितना, किस फंड में lumpsum करें। अब यहाँ पे आपको लग सकता है कि बात एक ही है, लेकिन यहाँ पे तीन सवाल हैं। कैसे, कितना, किस फंड में lumpsum करें, इन तीनों ही सवालों का जवाब आज के वीडियो में मैं आप सभी को देने वाला हूँ। अगर इन तीनों ही सवालों का जवाब आप अच्छे से समझ लेते हैं तो मुझे लगता है कि आप बड़ी ही आसानी से और बहुत सही तरीके से म्यूचुअल फंड में lumpsum कर पाएंगे। तो हमेशा की तरह आज की वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव होगी, इसलिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी से कि इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में। आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं अनवर अंसारी, चलिए पेश करते हैं। जैसा कि इस वीडियो की शुरुआत में मैंने आप सभी से कहा कि मैं आप सभी को तीन सवालों के जवाब दूंगा, या फिर कह सकते हैं कि तीन बातें हम जानेंगे जिनको अगर हम अप्लाई करते हैं तो हम बड़े ही आराम से अच्छे से म्यूचुअल फंड में lumpsum कर पाएंगे। वो सवाल यह है कि कैसे, कितना और किस फंड में हमें lumpsum करना चाहिए। और इस वीडियो के आखिर में मैं आप सभी को वो पांच फंड भी बताऊंगा जो पर्सनली मुझे पसंद है। रिकमेंडेशन नहीं होगी, अगर आपको invest करना होगा तो एक बारी आप अपनी रिसर्च जरूर कर लीजिएगा। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि हमें कैसे invest करना चाहिए, यानी कि जो हमारे पास पाँच लाख रुपए पैसे है उसे हमें कैसे invest करना चाहिए। तो देखिए, जब हम पैसा invest करते हैं ना, तो सबसे पहले हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हम जो पैसा invest करने जा रहे हैं उस पर हमें कम से कम रिस्क मिले और हमारा रिटर्न मैक्सिमम से मैक्सिमम हो सके। इसलिए हमें सही तरीके से invest करना चाहिए। देखिए, अगर आपके पास पाँच लाख रुपए है तो आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए कि उस पाँच लाख रुपए को एक ही बार में म्यूचुअल फंड में invest कर दिया। उस पैसे को आपको टुकड़ों में डिवाइड करना है। लेकिन सवाल आता है कि कितने। तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि आप जो पैसा invest करने जा रहे हैं वो पैसा आप कितने समय के लिए invest करेंगे। अगर देखिए आप कम समय के लिए पैसा invest करने जा रहे हैं तब फिर रिस्क ज़्यादा है, तो ऐसे में आपको अपने पैसे को ज़्यादा टुकड़ों में डिवाइड करना होगा। लेकिन अगर आप लंबे समय के लिए निवेश करने जा रहे हैं तब फिर अगर थोड़ा सा उन्नीस बीस भी हो गया, थोड़ा सा गलत लेवल पर भी invest हो गया, तब भी क्योंकि आप लॉन्ग टर्म्स के लिए invest करेंगे तो एट द एंड आपको अच्छा रिटर्न मिलेगा ही। लेकिन अगर आपको कम समय के लिए निवेश करना है तो थोड़ा सा एहतियात आपको ज़्यादा रखना होगा। तो सपोज कीजिए आप पाँच लाख रुपए म्यूचुअल फंड में lumpsum करने के लिए जा रहे हैं, तो मैं ये बोलूंगा कि अगर आप पाँच साल के आसपास के लिए invest करने की सोच रहे हैं तब फिर आपके पास जो पाँच लाख रुपए है उसे कम से कम आपको छः से डिवाइड करना चाहिए। अगर आप छः से डिवाइड करेंगे तो जो आंसर आएगा वो तिरासी हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये का आएगा। तो मोटा मोटी मान सकते हैं कि चौरासी हज़ार पचासी हज़ार रुपये इतना आप ले करके चलिए।
उसको आपको करना ये होगा कि हर महीने म्यूचुअल फंड में invest कर देना होगा। और ज़्यादा अच्छा ये होगा कि महीने के आखिर में या फिर महीने के शुरू में जब भी आपको stock market में गिरावट दिखे, उस समय लगभग तिरासी, चौरासी, पचासी हज़ार रुपये आप invest कर दीजिए। इस तरह से करके आपको छः महीने में अपना पैसा invest करना चाहिए। अब आप बोलेंगे कि भाई मुझे पाँच साल के लिए invest ही करना है और छः महीने तो invest करने में ही लग जाएगा। तो भाई इसीलिए, क्योंकि आपको पाँच साल के लिए invest करना है ना, इसीलिए आपको एहतियात रखना ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि आपका पैसा गलत लेवल पर नहीं जाना चाहिए। क्योंकि अगर आपका पैसा गलत लेवल पर चल गया तो आपके पैसे को रिकवर करने में ही चार पाँच साल का समय लग जाएगा। इसलिए आपको बड़े एहतियात से आपको अपना पैसा जो है उसको ज़्यादा टुकड़ों में डिवाइड करना है और हर बार हर महीने आपको invest कर देना है। अगर गिरावट मिले तब भी, अगर नहीं मिले तब भी आपको हर महीने छः महीने invest करना है। अगर आप गिरावट गिरावट में invest करेंगे तो थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा हो सकता है। तो अगर आपके पास समय कम है तो डिवाइड ज़्यादा से कीजिए, छः से डिवाइड कीजिए और आप उस पैसे को invest कर दीजिए। लेकिन अगर आप एक एग्रेसिव इन्वेस्टर हैं, आप चाहते हैं कि नहीं भैया मैं तुरंत invest कर दूं, या फिर stock market की सिचुएशन वैसी है कि अभी लग रहा है कि फेयर वैल्यू पर stock market ट्रेड कर रहा है या फिर अवेलेबल है, तो आप चाहें तो तीन किस्त में भी डिवाइड कर सकते हैं उसको। तो अगर आप तीन किस्त में डिवाइड करेंगे तो वही लगभग एक लाख छियासठ हज़ार छः सौ छियासठ रुपये आएगा। तो लगभग एक लाख पैंसठ हज़ार, एक लाख छियासठ हज़ार, एक लाख सड़सठ हज़ार या फिर एक लाख सत्तर हज़ार रुपये के आसपास हर तीन महीने में, सॉरी हर महीने आप पैसा निवेश कर दीजिए, तीन महीने के अंदर में आपका पैसा invest हो जाएगा। तो आप इस तरह से कर सकते हैं। और अगर आपको पैसा ज़्यादा समय के लिए invest करना है, जैसे मैं आपको पैसा अपना पाँच साल या फिर दस साल के लिए invest करना है, तो यहाँ पे मैंने लिख कर रखा है कि आप पाँच साल या फिर दस साल या फिर दस साल से ज़्यादा के लिए invest करना है, तब फिर आपको अपने पैसे को ज़्यादा टुकड़ों में डिवाइड करने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपके पास समय अच्छा खासा है। तो अगर आप थोड़ा सा उन्नीस बीस लेवल पर भी पैसा invest करते हैं तो क्योंकि आप ज़्यादा समय तक रुके रहेंगे, इसलिए आपको अच्छा खासा रिटर्न ले करके निकलने की यहाँ से पूरी पूरी चांसेज है। तब फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि अपने पाँच लाख रुपए को तीन से डिवाइड कीजिए, आंसर जो आएगा वो एक लाख छियासठ हज़ार छः सौ छियासठ रुपये का आएगा। तो आप ये मानकर चल सकते हैं एक लाख पैंसठ हज़ार, एक लाख छियासठ हज़ार, एक सड़सठ या फिर एक सत्तर के आसपास में हर महीने आप पैसा invest कर दीजिए। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि महीने में इंतजार कीजिए, जिस दिन भी आपको गिरावट देखने को मिले उस दिन एक लाख छियासठ हज़ार रुपये invest कर दिया। तो इस तरह से करके आप तीन महीने में अपना पैसा invest कर सकते हैं। अगर आपको कम समय में invest करना है तो तीन महीने, और अगर आपको थोड़ा सा समय देना है, अच्छा आप चाहते हैं कि भाई मेरा पैसा अच्छे लेवल पर पार्क हो, तो आप उसको छह किस्त में डिवाइड कीजिए। इस तरह से अगर आप डिवाइड करेंगे तो मुझे लगता है कि आप अच्छे से अपने पैसे को म्यूचुअल फंड में पार्क कर पाएंगे। देखिए, म्यूचुअल फंड में invest करना और सही तरीके से invest करना, सही तरीके से अपने पैसे को पार्क कर पाना, ये भी एक स्ट्रेटजी है और ये भी एक काम है जिसको आपको पूरे ध्यान से करना चाहिए। क्योंकि अगर आप गलत लेवल पर गलत समय में पैसा डालते हैं तो हो सकता है कि आपको कुछ दिन तक अच्छा खासा रिटर्न ना मिले। तो अब हमने ये तो जान लिया कि हमें कैसे invest करना है। अब हम ये जानेंगे कि हमें कितना पैसा invest करना है।
जब मैं कितना पैसा कह रहा हूँ तो मेरा मतलब ये है कि देखिए, जब भी हम म्यूचुअल फंड में invest करते हैं तो हमारी ये कोशिश रहती है कि हम एक म्यूचुअल फंड की पोर्टफोलियो बनाएं जहाँ पे लार्ज कैप फंड हो, मिड कैप हो, स्मॉल कैप हो, इस तरह के फंड हम रखते हैं। तो मैं ये मान करके चल रहा हूँ कि एक कॉमन इन्वेस्टर अपने पोर्टफोलियो में फ्लेक्सी कैप फंड रखता है, मिड कैप फंड रखता है और स्मॉल कैप फंड रखता है। तो अगर हमारे पोर्टफोलियो में फ्लेक्सी कैप फंड है, मिड कैप फंड है, स्मॉल कैप फंड है, तो हमें कितना पैसा किस किस कैटेगरी में invest करना चाहिए। तो देखिए, मैंने यहाँ पे इसके लिए एक चार्ट बना के रखा है। अगर आपका investment का टाइम पीरियड पाँच साल का है तो फिर मेरे ख्याल से लार्ज कैप फंड या फिर फ्लेक्सी कैप फंड जो भी है उसमें आपको पचास परसेंट पैसा invest करना चाहिए। और अगर आपके पोर्टफोलियो में मिड कैप फंड है तो वहाँ पे भी तीस परसेंट invest कर दीजिए। और अगर आपके पोर्टफोलियो में स्मॉल कैप फंड है या स्मॉल कैप फंड रखना चाहते हैं तो वहाँ पे आप बीस परसेंट रख सकते हैं। पचास, तीस और बीस, ये हंड्रेड परसेंट हो गया। तो इस तरह से आप अपना पैसा invest कर सकते हैं। वहीं पे अगर आप पाँच से दस साल के लिए invest करना चाह रहे हैं तब फिर आपको करना ये चाहिए कि आप चालीस परसेंट पैसा लार्ज के फंड में या फिर फ्लेक्सी के फंड में invest कर सकते हैं। मिड कैप में तीस परसेंट और स्मॉल कैप फंड में भी तीस परसेंट आप पैसा invest कर सकते हैं। चालीस, तीस, तीस, यानी कि यहाँ पे भी हंड्रेड परसेंट पैसा हो गया। वहीं पे अगर आप दस साल से ज़्यादा के लिए invest करना चाहते हैं, पंद्रह साल, बीस साल के लिए invest करना चाहते हैं, तो ये जो पोर्टफोलियो मैं आप सभी को बता रहा हूँ ये एक एग्रेसिव पोर्टफोलियो है। इस पोर्टफोलियो से यानी कि इस तरह की अगर आप एक्सपोजर लेते हैं तो आपको मैक्सिमम रिटर्न भी मिल सकता है और यहाँ पे नुकसान होने के भी चांसेस ज़्यादा हो सकते हैं। यानी कि ये थोड़ा सा रिस्की पोर्टफोलियो है, ये एग्रेसिव पोर्टफोलियो हो गया। तो अगर आप 10 साल से ज़्यादा के लिए invest करना चाहते हैं तब फिर आपको 20 परसेंट पैसा लार्ज कैप या फ्लेक्सी कैप फंड में invest कर देना चाहिए। वहीं पे 40 परसेंट पैसा मिड कैप में invest कर देना चाहिए और वहीं पे आपको 40 परसेंट पैसा स्मॉल कैप में invest कर देना चाहिए। अगर आप एक एग्रेसिव पोर्टफोलियो चाहते होंगे तो। अगर आप एग्रेसिव पोर्टफोलियो नहीं चाहते होंगे, अगर आप पाँच से दस साल के लिए invest करना चाह रहे हैं ना, जो मैं पोर्टफोलियो यहाँ पे बताया, इसको आप दस साल से ज़्यादा के लिए भी कंसीडर कर सकते हैं। या फिर अगर आपको अपने पोर्टफोलियो में कम रिस्क चाहिए तो ये वाला फोलियो, ये वाला परसेंटेज भी आप कंसीडर कर सकते हैं, भले ही आपको क्यों ना दस साल से ज़्यादा के लिए invest करना है। मैं समय के हिसाब से आप सभी को यहाँ पे बता रहा हूँ कि अगर आपको पाँच साल के लिए करना है तो इस तरह के कर सकते हैं, दस साल के लिए करना है तो यहाँ पे इस तरह कर सकते हैं, और दस साल से ज़्यादा के लिए करना चाहते हैं तो इस तरह का आप पोर्टफोलियो अपना एक्सपोजर दे सकते हैं। लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है, आप अगर चाहें तो ये पाँच साल वाला पोर्टफोलियो ही दस से पंद्रह साल के लिए यहाँ पे कंसीडर कर सकते हैं, यानी कि इसी तरह से अपने पोर्टफोलियो में परसेंटेज वाइज एलोकेशन डिवाइड कर सकते हैं। तो हमने ये जान लिया कि हमें कैसे invest करना चाहिए, हमें कितना invest करना चाहिए। अब हम ये जान लेते हैं कि हमें किस फंड में invest करना चाहिए। तो अब आप देख सकते हैं ये है वो फंड जिन पर अगर आप चाहें तो रिसर्च कर सकते हैं और अगर आपको अच्छा लगता है तो आप निवेश भी कर सकते हैं, लेकिन अपनी रिसर्च करने के बाद।
फ्लेक्सी कैप फंड के लिए मैंने Parag Parikh flexi cap fund लिया है और मैंने मिड कैप कैटेगरी के लिए यहाँ पे दो मिड कैप फंड लिया है। एक है motilal oswal mid cap fund और दूसरा है निप्पॉन इंडिया ग्रोथ फंड। और स्मॉल कैप फंड में भी मैंने दो फंड लिए हुए हैं, एक है बंधन स्मॉल कैप फंड और दूसरा है Quant small cap fund. तो ये वो पांच फंड मुझे पसंद है। अगर कोई पाँच लाख रुपए lumpsum करना चाहता है तो कुछ इस तरह की स्ट्रेटजी को लगा करके और अगर इस तरह से invest करता है तो मुझे लगता है कि बहुत हद तक वो आसान और सही तरीके से invest कर पाएंगे। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड और फैमिली के बीच जरूर से शेयर कीजिएगा ताकि वो भी अवेयर हो पाए, ताकि वो भी जान पाए। इस वीडियो के आखिर में बस मैं आपसे इतना ही कहना चाहता हूँ कि अपना और अपने फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगा इसी तरह किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।